हेलो दोस्तों, गुड मॉर्निंग। कैसे हैं आप सब दोस्तों? उम्मीद है आप सभी अच्छे होंगे और आपकी पढ़ाई भी अच्छी चल रही होगी। आपका एग्जाम दिन पे दिन बहुत नज़दीक आता जा रहा है और इसलिए आपको तैयारी में कोई भी कसर नहीं छोड़नी है दोस्तों। तो आइए एक बार फिर से आपका बहुत बहुत स्वागत है हमारे सीपीसीटी एंड एमपी एग्जाम में। तो देखते हैं अपना आज का पहला क्वेश्चन, और आज की क्लास बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट होने वाली है दोस्तों, तो बने रहिए क्लास के लास्ट तक। पहला क्वेश्चन दोस्तों हमारा, तरल दबाव को मापने के लिए प्रयोग किए जाने वाला उपकरण कौन सा है? तो देखिए, जो तरल दबाव को जो, जो मापने के लिए जो हम उपकरण का इस्तेमाल करते हैं, जो मशीन का इस्तेमाल करते हैं, वह हमारा मैनोमीटर। कौन सा है दोस्तों? मैनोमीटर है। चलते हैं अगले क्वेश्चन की तरफ, और अगला क्वेश्चन हमारा डेंगू वायरस का वाहक है मादा एडिज मच्छर। दोस्तों क्या है? जो डेंगू वायरस का वाहक है वह हमारा मादा एडिज मच्छर। अब चलते हैं अगले क्वेश्चन की तरफ, और अगला क्वेश्चन भी आप स्क्रीन पर देख रहे होंगे, मानव पेट की कार्य प्रणाली के बारे में पता लगाया। तो मानव पेट की जो कार्य प्रणाली के बारे में पता लगाया किसने लगाया था? विलियम ब्यूमोंट ने। किसने लगाया था? विलियम ब्यूमोंट ने। अब चलते हैं अगले क्वेश्चन की तरफ, और अगला क्वेश्चन भी आप स्क्रीन पर देख रहे होंगे। क्वेश्चन हमारा, प्रतिबंध दर्पण के पीछे बना प्रतिबिंब सीधा और समान आकार का है, यह प्रतिबिंब किसके द्वारा बनाया जाता है? तो समतल दर्पण के द्वारा बनाया जाता है। किसके द्वारा बनाया जाता है दोस्तों? समतल दर्पण के द्वारा बनाया जाता है। अब चलते हैं अगले क्वेश्चन की तरफ। अगला क्वेश्चन आप स्क्रीन पर देख रहे होंगे। क्वेश्चन हमारा, वायु, वायु का वेग को मापने के लिए प्रयोग किया जाने वाला उपकरण क्या कहलाता है? तो देखिए, जो वायु के दाब को मापने के लिए जो, जो मशीन का इस्तेमाल करते हैं वह हमारा एनीमोमीटर है। कौन सा है? एनीमोमीटर है। अब चलते हैं हम अपने अगले क्वेश्चन की तरफ। अगला क्वेश्चन भी आप स्क्रीन पर देख रहे होंगे। क्वेश्चन हमारा, पवनों के चलने का मुख्य कारण क्या है? तो पवनों के चलने का मुख्य कारण है पृथ्वी का आसमान ताप। क्या है दोस्तों? पृथ्वी का आसमान ताप। अब छोटी सी आपको एक इन्फॉर्मेशन देना चाहेंगे कि हमारे चैनल के द्वारा तीन हजार क्वेश्चनों की एक, तीन हजार प्लस क्वेश्चनों की एक पीडीएफ आपके लिए तैयार की गई है। इसमें बहुत ही ज़्यादा आपके लिए यूजफुल और महत्वपूर्ण क्वेश्चन है, वन लाइन फैक्ट है, ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन, इसके साथ कुछ थ्योरिकल क्वेश्चन भी हैं। हमने इसमें हिंदी, सामान्य विज्ञान, सामान्य मध्य प्रदेश का ज्ञान, इसके साथ साथ कंप्यूटर और जो आपका नया सब्जेक्ट इंक्लूड हुआ है सामान्य प्रबंधन, उसको भी हमने इंक्लूड किया। सबकी पीडीएफ अलग-अलग है और सबके 500 से ज़्यादा क्वेश्चन हर पीडीएफ आपको मिलेंगे। मात्र उनतालीस रुपये में ये आप परचेस कर सकते हैं दोस्तों। कितने में? मात्र उनतालीस यानी थर्टी नाइन रुपीज़ में परचेस करने के लिए हम आपको एक नंबर बता देते हैं, सात सौ छियासी, नौ सौ चालीस और इकहत्तर नवासी। इस नंबर पर आप हमको WhatsApp मैसेज कर सकते हैं और पीडीएफ लिख सकते हैं दोस्तों। क्या लिख सकते हैं? पीडीएफ आप लिख सकते हैं। और चलते हैं, और ये नंबर मैंने डिस्क्रिप्शन में भी दे दिया, आप वहां से भी इसको ले सकते हैं। अब चलते हैं हम अपने अगले क्वेश्चन की तरफ। अगला क्वेश्चन है दोस्तों हमारा, बेकिंग सोडा का प्रयोग चींटी काटने के प्रभाव को बेअसर करने के लिए किया जाता है। चींटी काटने से फार्मिक एसिड त्वचा के रंग में पहुंच जाता है। फार्मिक एसिड अम्ल त्वचा में पहुंच जाता है दोस्तों। देखिए, जो बेकिंग पाउडर जो सोडा होता है, अगर चींटी काट ले तो अगर इसको बेकिंग पाउडर सोडा को आप अपनी त्वचा या उस जगह पर लगा लें जिस जगह पर उसने जो फार्मिक एसिड अम्ल त्वचा में आपके डाला हुआ है दोस्तों, तो वह बेअसर हो जाएगा। अब चलते हैं हम अपने अगले क्वेश्चन की तरफ। अगला क्वेश्चन हमारा, लाइकेन किस इसका उदाहरण है? लाइकेन किसका उदाहरण? सहजीवी संबंध का उदाहरण दोस्तों। अब चलते हैं हम अपने अगले क्वेश्चन की तरफ। अगला क्वेश्चन आप स्क्रीन पर देख रहे होंगे, अग्रस्य रस क्या काम करता है? तो अग्रस्य रस जो होता है वो कार्बोहाइड्रेट, प्रोटीन और वसा को सरल पदार्थों में विभाजित करता है। क्या करता है दोस्तों? कार्बोहाइड्रेट, प्रोटीन और वसा को सरल पदार्थों में विभाजित करता है। अब चलते हैं हम अपने अगले क्वेश्चन की तरफ। अगला क्वेश्चन है, बिजली के बल्ब का आविष्कार किसने किया था? तो बिजली के जो बल्ब है उसका आविष्कार थॉमस अल्वा एडिसन ने किया था। किस, किसने किया था दोस्तों? थॉमस अल्वा एडिसन ने किया था। अब चलते हैं हम अपने अगले क्वेश्चन की तरफ, और अगला क्वेश्चन भी आप स्क्रीन पर देख रहे होंगे, गोलीय दर्पण जिसे कहते हैं। तो अवतल और उत्तल दर्पण को हम गोलीय दर्पण कहते हैं। अब दोस्तों छोटी सी रिक्वेस्ट है, अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं तो प्लीज़ दोस्तों हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और बेल आइकन को ऑन कीजिए ताकि क्लास का नोटिफिकेशन सबसे पहले आपके पास पहुंचे। बार बार आपसे हर क्लास में रिक्वेस्ट कर रहे हैं दोस्तों, क्लास अगर आपको पसंद आती है और आपको अच्छा लगता है तो प्लीज़ दोस्तों चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, क्लास को कम से कम लाइक तो कर दीजिए दोस्तों। और आपसे हमको भी देखिए मोटिवेशन की जरूरत पड़ती है, हमको भी मोटिवेट की जरूरत पड़ती है, हमको भी आपके सहयोग की ज़रूरत है, तो प्लीज़ दोस्तों अगर चैनल पर नए हैं तो ज़रूर चैनल को सब्सक्राइब करना। चलते हैं अब क्वेश्चन की तरफ। अगला क्वेश्चन है, रक्त में उपस्थित कौन सी कोशिका रोगाणु रोगाणुओं से लड़ने में मदद करती है? तो याद रखिए रक्त में जो उपस्थित जो कोशिका है जो रोगाणुओं से लड़ने में मदद करती है वह सफ़ेद रक्त कोशिकाएं हैं। कौन सी कोशिकाएं? सफ़ेद रक्त कोशिकाएं, ठीक है ना। अब चलते हैं हम अपने अगले क्वेश्चन की तरफ। अगला क्वेश्चन भी आप स्क्रीन पर देख रहे होंगे, पित्तशर जो मानव शरीर में वसा के पाचन में एक महत्वपूर्ण भूमिका निभाता है, इसके द्वारा निर्मित होता है तो यकृत के द्वारा। किसके द्वारा होता है दोस्तों? यकृत के द्वारा होता है। अब चलते हैं अपने अगले क्वेश्चन की तरफ। अगला क्वेश्चन है, हृदय गति मापने के लिए डॉक्टर द्वारा इस यंत्र का प्रयोग किया जाता है। तो स्टेथोस्कोप का इस्तेमाल किया जाता है। किसका किया जाता है? स्टेथोस्कोप का इस्तेमाल किया जाता है। अब चलते हैं हम अपने अगले क्वेश्चन की तरफ। अगला क्वेश्चन है, कौन सा लेंस उस गाड़ी पर पड़ रही प्रकाश को अभिसरित करता है? तो यह कौन सा लेंस है जो उस गाड़ी पर पड़ रही प्रकाश को अभिसरित करता है? तो उत्तल लेंस है। कौन सा लेंस है दोस्तों? उत्तल लेंस है। अब चलते हैं हम अपने अगले क्वेश्चन की तरफ। अगला क्वेश्चन है दोस्तों हमारा, जब जब एक प्लास्टिक स्ट्रो पॉलीथीन के साथ रगड़ा जाता है तो प्लास्टिक स्ट्रो में जो चार्ज उत्पन्न होता है वह हमारा ऋणात्मक चार्ज होता है। कौन सा चार्ज होता है दोस्तों? ऋणात्मक चार्ज होता है। और दोस्तों अगर आप अभी तक हमारे पटवारी के ग्रुप से नहीं जुड़े हैं तो नीचे मैंने एक नंबर दे दिया है, आप वहाँ पर अपना पूरा नाम और जिले का नाम हमको मैसेज कर सकते हैं, हम आपको ग्रुप में ऐड कर लेंगे। और वहाँ पर दोस्तों मध्य प्रदेश के हर जिले से छात्र छात्राएं ऐड हैं। अगर आपको कोई भी इन्फॉर्मेशन, और इसके साथ साथ दोस्तों मैंने इंस्टाग्राम का पेज भी बना दिया है, वहाँ पर भी आपको जॉब से रिलेटेड अपडेट मिलती है, पटवारी से रिलेटेड अपडेट मिलती है, जो भी इन्फॉर्मेशन आती है सबसे पहले हम अपने इंस्टाग्राम पेज पर डालते हैं दोस्तों, तो उसकी भी लिंक मैंने डिस्क्रिप्शन में दे दी है दोस्तों, तो जाकर आप उसको फॉलो कर सकते हैं। अगर आप ग्रुप से जुड़ना चाहते हैं तो ग्रुप के लिए भी नंबर मैंने नीचे दे दिया है। तो चलते हैं अपने क्वेश्चन की तरफ दोस्तों।
अगला जो क्वेश्चन हो जाएगा हमारा वो हो जाएगा, धमनियों की दीवारें मोटी और लचीली होती हैं क्योंकि, क्यों होती हैं देखते हैं। तो धमनियां हृदय से ऑक्सीजन युक्त रक्त शरीर के विभिन्न हिस्सों तक ले जाती हैं, इसलिए ये मोटी होती हैं, ठीक है ना। धमनियां होती हैं जो हृदय से क्या होती है, ऑक्सीजन मुक्त रक्त शरीर के विभिन्न हिस्सों तक ले जाती हैं। अब चलते हैं अगले क्वेश्चन की तरफ। अगला क्वेश्चन है, पचमढ़ी जैव मंडल में कौन सा नेशनल पार्क है। देखिए एक मिक्स हो गया है क्वेश्चन। क्या होता है, कई बार टाइपिंग करते समय क्लासेस बनाते हैं बनाने वाले, तो दोस्तों क्या होता है जो टाइप करते समय कुछ क्वेश्चन के आंसर कभी-कभी बाई चांस मिस्टेक हो जाते हैं। जैसे एक हमारी कल की क्लास जो मध्य प्रदेश सामान्य ज्ञान की थी, उसमें एक क्वेश्चन छोटा सा मिस्टेक हो गया, आंसर लिखा भी था, गलती से मैंने गलत पढ़ दिया उसको, तो सोन नदी उसका आंसर था, पहला ही क्वेश्चन था, तो उसके लिए हम आपसे माफ़ी चाहेंगे, आगे से गलती को सुधारेंगे। जो क्या होता है टाइपिंग करने में और पढ़ने में कभी-कभी जल्दबाजी में मिस्टेक हो जाती है, तो उसके लिए मैंने बता भी दिया था आप लोगों को। चलते हैं अपने क्वेश्चन की तरफ। एक नैनो सेकेंड है तो कितना, एक सेकेंड का अरबवां हिस्सा होता है हमारा एक नैनो सेकेंड। चलते हैं अगले क्वेश्चन की तरफ। गर्मी में लोग कौन से कपड़े पहनना पसंद करते हैं? तो गर्मी में लोग कौन से कपड़े पहनना पसंद करते हैं? हल्के रंग के कपड़े पहनना पसंद करते हैं। कौन से रंग के? हल्के रंग के, क्योंकि वे कम ऊष्मा अवशोषित करती हैं, इसलिए जैसे आपने देखा होगा व्हाइट कलर हुआ, सबसे ज़्यादा लोग गर्मी में पहनते हैं, क्योंकि क्या होता है उसमें गर्मी थोड़ी सी कम लगती है, क्योंकि ऊष्मा अवशोषित कम करता है वह। अब चलते हैं अगले क्वेश्चन की तरफ। देखिए ये भाषा वाले क्वेश्चन है, ये बहुत ज़्यादा पूछे जाते हैं, तो अच्छे से आप क्वेश्चन को सुनना। जब हम ड्रेसिंग टेबल पर अपने बालों से कंघी करके, करने के लिए खड़े होते हैं तो छवि में हमारा बायां हाथ दाएँ तरफ दिखता है, दिखता है और दायां हाथ बाएं तरफ दिखता है। यह प्रक्रिया क्या कहलाती है? तो यह प्रक्रिया पार्श्व परिवर्तन कहलाती है। क्या कहलाती है दोस्तों? पार्श्व परिवर्तन कहलाती है। अब दोस्तों आपसे एक छोटी सी रिक्वेस्ट है, अगर आप चैनल पर नए हैं तो जरूर चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, बेल आइकन को ऑन कीजिए। लेकिन एक चीज़ और आपको बताना चाहते हैं दोस्तों, हमारी क्लासेस जितनी भी चल रही हैं आप इनको लेक्चर के तौर पर सुनिए। अगर आप इनको लेक्चर के तौर पर सुनेंगे तो आपके बहुत सारे क्वेश्चन याद हो जाएंगे, क्योंकि हम जैसे ही क्वेश्चन पढ़ते हैं उससे पहले आपको आंसर आ जाना चाहिए। अगर नहीं भी आता है तब भी आपको सुनने से बहुत से क्वेश्चन याद होंगे। हाँ, अगर आपको ये क्वेश्चन पसंद आते हैं तो मैंने PDF में बता दिया है कि तीन हज़ार क्वेश्चनों की PDF हमने बना दी है, और लेना चाहते हैं तो आप मैं नंबर में फिर से लिख देता हूँ, सात सौ छियासी नौ सौ चालीस इकहत्तर नवासी। इस नंबर पर आप हमको WhatsApp मैसेज कर सकते हैं। ये नंबर मैंने डिस्क्रिप्शन में भी डाल दिया है दोस्तों। आप चलते हैं अपने अगले क्वेश्चन की तरफ। अगला क्वेश्चन है, कौन सा रस वसा को पचाने में काम करता है? तो कौन सा रस है जो वसा को पचाने में काम करता है? तो पित्त रस है। कौन सा रस है दोस्तों? पित्त रस है। अब चलते हैं अगले क्वेश्चन की तरफ। अगला क्वेश्चन है, बढ़ते हुए पौधों के लिए सबसे अच्छी मिट्टी है। तो जो बढ़ते हुए पौधों के लिए सबसे अच्छी मिट्टी कौन सी है? तो दोमट मिट्टी है। कौन सी मिट्टी है दोस्तों? दोमट मिट्टी है। अगला क्वेश्चन है, लाल रुधिर कोशिकाओं में लाल रंग का वर्णक पाया जाता है, कहलाता है, तो हीमोग्लोबिन कहलाता है। क्या कहलाता है? हीमोग्लोबिन कहलाता है। अब चलते हैं हम अपने अगले क्वेश्चन की तरफ, और अगला क्वेश्चन भी आप स्क्रीन पर देख रहे होंगे दोस्तों।
कौन सी तरंगों के संचरण के लिए किसी भी माध्यम की आवश्यकता नहीं होती है? तो प्रकाश तरंगों के लिए नहीं होती है। किसके लिए नहीं होती है? प्रकाश तरंगों के लिए नहीं होती है। अब चलते हैं अगले क्वेश्चन की तरफ। अगला क्वेश्चन है, तार में धारा प्रवाहित करने पर उत्पन्न ऊष्मा की मात्रा किस पर निर्भर करती है? तो तार की लंबाई, धातु की प्रकृति और मोटाई पर निर्भर करती है दोस्तों, ठीक है ना। अब अगला क्वेश्चन है, स्टोमेटा या रंध्र पत्तियों की सतह पर बने लघु छिद्र होते हैं जिसके माध्यम से पौधे ग्रहण करते हैं। तो कार्बन डाइऑक्साइड ग्रहण करते हैं। क्या करते हैं दोस्तों? कार्बन डाइऑक्साइड ग्रहण करते हैं। अब अगला क्वेश्चन भी आप देख लीजिए, फ्यूज के कार्य करने का सिद्धांत है कि वह बहुत जल्दी गर्म हो जाता है और पिघल जाता है, इसलिए ये फ्यूज हो जाता है दोस्तों। अब चलते हैं, देखिए फ्यूज का सबसे बड़ा कारण यही है कि बहुत जल्दी गर्म होने के कारण वह पिघल जाता है। अब चलते हैं अगले क्वेश्चन की तरफ। अगला <coughs> अगला क्वेश्चन है, जब से पेड़ से सीधे नीचे जमीन पर गिरता है तो इसका कारण गुरुत्वाकर्षण बल होता है दोस्तों। क्या होता है? बिल्कुल नॉर्मल सा क्वेश्चन था, गुरुत्वाकर्षण बल होता है। अगला क्वेश्चन है, कोयले से प्राप्त एक उत्पाद जिसका उपयोग पेंट, विस्फोटकों और इसके साथ साथ प्लास्टिक के निर्माण में शुरुआती सामग्री के लिए किया जाता है, वह हो जाता है हमारा तारकोल। क्या हो जाता है दोस्तों? तारकोल हो जाता है। अगला क्वेश्चन है, बावरी क्या है? जल इकट्ठा करने का एक पारंपरिक तरीका है बावरी, ठीक है ना। अब अगला क्वेश्चन है, मेढकों में कार्यांतरण के लिए सबसे जिम्मेदार हार्मोन्स कौन सा है? तो थायरोक्सिन है। कौन सा है दोस्तों? थायरोक्सिन है। अब इसी के साथ अगला क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं दोस्तों। अगला क्वेश्चन हमारा इंद्रधनुष स्पेक्ट्रम का उदाहरण है जो इसके कारण उत्पन्न होता है। किसका? प्रकाश का परिक्षेपण के कारण उत्पन्न होता है दोस्तों। अब चलते हैं हम अपने अगले क्वेश्चन की तरफ, और अगला क्वेश्चन भी आप स्क्रीन पर देख रहे होंगे। संपूर्ण दहन के दौरान गैस स्टोव बैनर से उत्पन्न हुई लौ का रंग नीला होता है दोस्तों। कैसा होता है? नीला होता है। अगला क्वेश्चन है, बिजली के बल्ब में तंतु का ऑक्सीकरण रोकने के लिए एक गैर अभिक्रियाशील गैस भरी होती है, इस गैस का नाम क्या है? आर्गन नाम है। अब चलते हैं अगले क्वेश्चन की तरफ। अगला क्वेश्चन भी आप स्क्रीन पर देख रहे होंगे, वायुमंडल में जल वाष्प की मात्रा का माप क्या कहलाता है? तो आर्द्रता कहलाता है। क्या कहलाता है? आर्द्रता। अगर आप 3000 क्वेश्चनों के PDF को परचेस करना चाहते हैं तो मैं आपको एक नंबर फिर से बता देता हूँ, सात सौ छियासी नौ सौ चालीस इकहत्तर नवासी। ये आपके लिए बहुत ज़्यादा यूजफुल होंगे दोस्तों, क्योंकि इसमें हमने आपको objective question one line fact के साथ साथ तीन हज़ार क्वेश्चन जो आपके नया सब्जेक्ट इंक्लूड हुआ है सामान्य प्रबंधन, ये भी आपको उसमें मिल जाएगा। अब चलते हैं हम अपने अगले क्वेश्चन की तरफ। अगला क्वेश्चन आप स्क्रीन पर देख रहे होंगे, वातावरण की परिस्थिति से बचने के लिए इस, इस बचने के लिए हर साल एक समय विशेष, एक समय विशेष, दोस्तों फिर से क्वेश्चन को पढ़ देता हूँ। वातावरण की परिस्थिति से बचने के लिए हर साल एक विशेष समय के दौरान दूर स्थानों के लिए उड़ान भरने वाले पक्षी क्या कहलाते हैं? तो प्रवासी पक्षी कहलाते हैं। क्या कहलाते हैं? प्रवासी पक्षी कहलाते हैं। आपने देखा भी होगा और समाचारों में सुना भी होगा, साइबेरियन पक्षी आए हैं। तो पृथ्वी के चारों ओर वायुमंडल है जबकि चंद्रमा पर नहीं है। ऐसा क्यों है? तो ऐसा पर्याप्त गुरुत्वीय बल के अभाव की वजह से होता है दोस्तों। अगला क्वेश्चन क्या है? खाती का क्या है? तो सिंचाई की एक विधि है दोस्तों खाती का। अगला क्वेश्चन है, डॉक्टरी थर्मामीटर को इसमें डुबोकर रोगाणु रहित बनाया जाता है तो एल्कोहल में। अगला क्वेश्चन है, अगला क्वेश्चन क्या है दोस्तों, मानव शरीर में सबसे बड़ी ग्रंथि कौन सी है? तो यकृत सबसे बड़ी ग्रंथि है। अगला क्वेश्चन है दोस्तों हमारा, कागज का जलना कौन सा परिवर्तन है? तो रासायनिक परिवर्तन है। दोस्तों आपसे एक और रिक्वेस्ट है, अगर आप जरूर दोस्तों चैनल पर नए हैं तो जरूर हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, बेल आइकन को ऑन कीजिए ताकि क्लास का नोटिफिकेशन सबसे पहले आपके पास पहुंचे। दोस्तों तो आज के लिए क्लास में इतना ही, उम्मीद है क्लास आपको पसंद आएगी। कल हम एक और क्लास के साथ मिलेंगे, एक और नए कंटेंट के साथ मिलेंगे। जब तक के लिए दोस्तों जय हिंद, जय भारत।